असलामु आलेकुम दोस्तो जब भी हम इसे किसी को कोई काम करवाना होता है तो हम एक्सपर्ट और करिगर बंदा तलाश करते हैं आपने बहुत से प्रोफेशन के माहर तरीन लोग देखे होंगी लेकिन आज किस वीडियो में मैं आपको दुनिया के सबसे तेस तरीन वरकर्स के बारे में बताने जा रहा हूँ तो शुरू करते हैं अपना काउंट डामु नमबर 12 दोस्तो आपने घर में कंस्ट्रक्शन का काम होती तो देखा होगा अगर कॉंक्रीट को रूफ पर लेकर जाना हो तो ये काफी मुश्किल काम है इसके लिए क्रेन या पिर स्पेशल ए प्रासफर कर देते हैं और उपर वाला वर्कर इसे परफेक्टली कैच कर लेता है इसके लावा ये जो लिबर आप देख रहे हैं इने शायद बिल्डिंग मनाने के लिए भी किसी क्रेन की जरूरत नहीं पड़ेगी ये कॉंक्रीट को सिर्फ बेल्चों से ही रूफ पर पह है खाना टाइम पर रेडी नहीं होता और कस्टमर्स अपना पूरा गुसा वेटर्स पर निकालते हैं इसके लावा वेटर बिचारा एक होता है और ओर दस खैर ये जो रेस्टोरेंट आप देख रहे हैं इसमें इस तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि यहां वेटर् फास्ट हैं बलके इनकी बैलंसिंग भी कमाल की है ये खाने को गिरने तो दूर हिलने भी नहीं देते इसके लावा इनका एक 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 एम्पलॉई दस और केरी भी कर सकता है और इन्हें एक टाइम में सर्व भी कर सकता है नमबर टैन दोसो आप में से किस किस को शोर्मा खाना पसंद है इसका तो नाम सुनकर ही भूग लग जाती है शोर्मा एक स्ट्रीट फूड है और इसके कस्टमर्स भी बहुत ही ज्यादा होते है इसलिए शेफ को तेजी से इसे बनाना पड़ता है ताकि सब और्डर्स पू ये रियली अपने काम में बहुत ही एक्सपर्ट है ये चिकन को इतनी स्पीड से काटते है कि इसे तो देख कर ही मज़ा आ जाता है और इसके बाद ये मिंटों में शुर्मा बना देते हैं ये सच में कमाल है नमबर नाइन दोस्तो होटल में खाना बनाने की बात करें तो य रिक रही है यकिनान इस रेस्टोरनेट के कस्टमर्स इन से बहुत ही सैटिस्फाइ होंगे क्योंकि इनकी डिखाना बनाने की स्पीड रियली अमेजिंग है नमबर 8 दोस्तो किसी भी कंपनी में प्रोड़क्ट त्यार होने के बाद सबसे बड़ा प्रॉब्रम इसकी पैकेचिंग और बॉक्सिंग होती है लेकिन कुछ कंपनी इसको ऐसे फास्ट वरकर्स मिल जाते हैं जो ये काम सेकंड्स में कर लेते हैं जैसे कि ये वरकर ये इसे डाल रही हैं इनकी ये हैंड बेंड डिवाइस रियली अमेजिंग है और ये वरकर केबल्स पर मार्किंग कर रहे हैं ये सब बहुत ही एक्सपर्ट हैं नमबर 7 दोस्तो आपने गाउं वगयर में किसानों को वेजिटेबल्स उगाते तो देखा होगा फार्मिंग का का आसान नहीं होता और फार्मर्स को सबजियां वगयरा उगाने के लिए बहुत ही मेहनत करनी पड़ती है लेकिन आजकल मशीन्स ने ये काम काफी आसान कर दिया है ये जो स्पेशल वही कल आप देख रहे हैं इसमें वरकर्स लेट कर ये काम करते हैं इन वरकर्स को ये सबज नमबर 6 दो सो आप सब को बच्पन में ड्राइंग करने का शौक तो होगा सारे बचे ही ड्राइंग्स और इनमें कलर करना बहुत ही पसंद करते हैं ड्राइंग करना काफी बारीखी का काम है और ये बहुत ही स्लो होती है लेकिन कुछ प्रोफेशनल आर्टिस्ट के लिए ये बाएं हाद का खेल है ये जो आर्टिस्ट आप देख रहे हैं ये शायद दुनिया में सबसे फास्ट ड्राइंग करते हैं इनकी स्पीड रियली इंक्रेडिवल है और ये बिल्कुल परफेक्ली ड्राइ करते हैं शायद हम लोग ये घंटों में भी नहीं कर पाएंगी जो ये एक्सपर्ट मिंटों में कर लेते हैं ये वाकही में कमाल है नमबर फाइव दोस्तो आप सब लोग ने डोनट सो जरूर काए होंगे सुईट्स में इस से बेतर और क्या हो सकता है डिलिशिस क्रीमी डोनट बनाना काफी मुश्किल काम है क्योंकि इसको ये सरकल शेप सिर्फ एक्सपर्ट सी दे सकते हैं या फिर मशीन्स लेकिन ये जो अमेजिंग वरकर आप देख रहे हैं ये इतनी महारत से डोनर्स बनाते हैं कि इस प्रोसेस को तो दे कर ही मज़ा आ जाता है इनकी ना सिर्फ स्पीड कमाल की है बलकि ये परफेक्ट साइज और शेप की यमी डॉनर्स बनाते हैं नंबर फूर दोस्तों आप सबने मैंगो तो खाया होगा 90% लोगों का ये फेवरेट फल होता है और ये वाके ही में दुनिया की सबसे डिलिशिस फूर्ट में से एक है लेकिन आम को काटना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है क्योंकि इसका चिलका बहुत ही बारीक होता है खास करके अगर आपको जूस बनाना हो तो आम का चिलका उतारना बहुत मुश्किल काम है लेकिन ये जो इंपलाई आप देख रहे हैं ये मैंगो का सेकंड्स के अंदर ना सिर्फ चिलका उतारती है बलके ये हातों में ही इसके परफेक्ट सलाइस क कर देती हैं इनकी स्पीड इतनी तेस है किसे देख पाना भी मुश्किल है ये सच में जबरदस्त है नमबर थ्री दोसो आप देपने घर पर रोटी बनते हुए तो देखी होगी इस प्रोसेस में आटे की डो से पहले पेड़ा बनाया जाता है और पिर इस आटे से गोल रो मुश्किल है ये इन छोटी चिपादियों को किस तरह कुक करेंगे ये तो पता नहीं है लेकिन इनकी स्पीड वाक ही में बहुत तेज है नमबर दू दोस्तों अगर फिश की बात करें तो इसे काटना काफी मुश्किल काम है इसे सिर्फ एक्सपर्ट लोगी सही से साफ करक हैं लेकिन क्या हो अगर एक जाइंट आक्टोपस को काट कर इसके पीसिस कर रहे हो ये जो वरकर आप देख रहे हैं ये जाइंट आक्टोपस को इतनी तेजी और सफाई से काट रहे हैं जैसे ये कोई मूली कातिर हो इनकी स्पीड और कटिंग स्टाइल सच में देखने ला सारे काम कर लेते हैं ये जो एक्सपर्ट ग्रेंट पाप देख रहे हैं ये एक सिंपल सी खाने की चमच की मदद से अमेसिंग पास्ता बना रहे हैं एक दफ़ा चमच को घुमाया और पास्ता रेडी ये सच में अन्बिलेवेबल है आज के लिए तना ही दोस्तों नेक्स व झाल